ऑलराइट मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और बड़े दिनों से जो PDF FILE की जो मैं एक सीरीज़ मैंने शुरू की हुई है जिसके अंदर ज़्यादातर हमारे मोमिनीन्स होते हैं, तो मैं बार बार ये कह रहा हूँ यार मुझे कोई और नेशनैलिटी या कुछ और लोग भी भेजो। बेचारे कई लोग कहेंगे कि यार आप मोमिनों के पीछे ही पड़े हुए हैं, ये काम और लोग भी करते हैं। तो हमारे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं विकी मोंगा साहब, बड़े पुराने सपोर्टर हैं, बड़े पुराने पेट्रन हैं, हमेशा उन्होंने हेल्प की। तो उन्होंने एक वीडियो भेजी, उन्होंने कहा एलो पाजी ए लोकी भी हैगे ने। तो मैंने भी पूरी वीडियो नहीं देखी, मुझे अंदाज़ा हो गया शुरू के दो पाँच दस सेकंड देखे तो देखते हैं कि उन्होंने क्या किया है और कौन कौन से ठरकी लोग हैं, क्योंकि ठरकियों को पेलना हमारा फर्ज है, क्योंकि ये वुमेन शेमिंग करते हैं, ये औरतों को आगे बढ़ने से रोकते हैं, इसलिए ठरकी जहां मिले उसको पेलो, चाहे वो जिस मर्जी बैकग्राउंड से आता हो। तो इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन आगे जाने से पहले इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, नीचे कमेंट्स अपने ख्यालात का इजहार जरूर करें और बताएं कि ठरकी आपको जहां पे भी मिले उसके साथ क्या करना चाहिए। तो चलें चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो ये वीडियो हमें हमारे विकी भाई ने भेजी है और ये इतना मैंने ऐसे नहीं पढ़ा, लेकिन ये लग रहा है कोई हमारे सरदार जी हैं। देखते हैं सरदार जी ने कैसी हरकत कर दी है, तो देखें क्या होता।
ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ? ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਕਰਾ ਲੈ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਹ ਕਰ ਲੈ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਹ ਕਰ ਲੈ।
किसी को ये खातून कह रही हैं, मैं पंजाबी को ट्रांसलेट कर देता हूँ उर्दू हिंदी के लिए, कि वो कह रहे हैं आपकी क्या प्रॉब्लम है, आप लड़की को ये कह रहे हो कि ये कर लो वो कर लो। अब वो लड़की कौन है, यानी ये कर लो वो कर लो से मुराद गंदी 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 हरकतें ही हैं, डिंग डोंग धबड़दूस। तो देखते हैं कि वो लड़की क्या कॉन्टेक्स्ट बयान करती हैं।
ਮੈਂ ਨੀ ਕੁਛ ਕਿਹਾ ਜੀ।
ਹੋਰ ਕਿਹਨੇ ਕਿਹਾ? ਪੁਲਿਸ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਆ ਮੈਂ।
वो कह रही मैंने पुलिस कॉल कर दी है। वो कह रहा है अब जो बंदा जिसको पकड़ा है इनमें तीनों में से मुझे नहीं पता कौन सा, वो कह रहा है मैं कदों किया जी, मैं मैंने क्या किया भाई, मैंने तो कुछ नहीं किया। तो जो प्रेडेटर्स होते हैं ना, उनकी जो सबसे बड़ी वीकनेस होती है वो होती है जब लोग शोर मचा देते हैं, और जो उनकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ होती है वो ये होती है कि जो विक्टिम्स होते हैं इनके, वो बेचारे डर के चुप जाते हैं, वो बेचारे समझते हैं कि शायद हमारी बात कुछ सुनेगा नहीं, इसलिए इनको पकड़ो और रगड़ो, इनको जहां मिले इनको पेलो, इनको जलील करो और इनकी खिल्ली उड़ाओ, इनका मजाक उड़ाओ, इन, इनको इनकी जगह पे बिठाओ।
Hi, my name is Parm. Um, I am the one that recorded that video, and I'm just here to give some context to
तो मुझे लग रहा है कि ये हमारी एनआरआई हैं, मुझे लग रहा है क्योंकि जो खातून थी दूसरी, अगर ये उनकी बेटी हैं तो ऑब्वियसली ये सिख फैमिली से ही आती हैं और उनको उन्हीं की कम्युनिटी के लोग गंदी बातें कर रहे हैं।
to that clip. So I was on a walk yesterday. It was 2 p.m., broad sunlight. I was walking around um, one of the parks in my very family friendly neighborhood, may I just add. And I was approached by an older Punjabi uncle, the same one that was seen in the video wearing the parna and the kurta pajama. And
Kurta पजामा कौन सा था? मैं कहा ये बीच वाले की बात कर रही है, पंजाबी अंकल, मैं सीख नहीं बोला। पारना मुझे नहीं पता पारना किसे कहते हैं, पारना टर्बन को मैंने टर्बन ही सुनी है, पारना मेरा ख्याल I think she is talking about this one. Anyway
so I Was on a walk yesterday. It was around was seen in the video wearing the parna and the kurta pajama. And at first he waves me down, so he gets my attention.
हो
I take my AirPod out. He says, Sat Sri Akal, ਕਿਵੇਂ ਆ, asking me how I'm doing. And then after he started asking me to take pictures of him, pictures of him on my phone, and I was just very taken aback. I was like, sorry, uncle, I have to go.
Picture या तो आप कहें ना कि ये मेरा फ़ोन है, मेरी फ़ोटो खींचे मेरे दोस्तों के साथ प्लीज़। वो कह रहा है अपने मोबाइल पे मेरी फ़ोटो खींचो <laughs> ताकि रात को जब आप अपनी फ़ोटो लाइब्रेरी में से गुजरेंगी तो फिर आप मुझे देख के गाने गाना अंकल जी।
And at this point, he was standing in front of me, but he walks beside me.
ओ साथ चलने लग गया, वाह सदके जाऊं uncle.
And he is trying to grab my phone. He's like, turn it on, like, appa dono photo ਖਿੱਚਦੇ ਆਂ. He's telling me to take a picture with him. And
Photo my new girlfriend. <laughs>
at this point, I'm very uncomfortable because you can visibly see in the video that this is a 50, 60 year old man. I am 19 turning 20 this year. I'm trying to walk away and get myself out of the situation.
Uncle ठरकी,
So I turn around to leave and he calls me again. He's like, Mal gal sun ke jayi, or uh, translated, he's just saying like, can you listen to me real quick? So I turn around and he is rubbing himself and he says to me in Punjabi, Tu mere naal kuch karna.
सदके जाऊं तेरी फॉर्म पे हैं, अपने साथ गंदी हरकतें करना और आगे से एक्सपेक्ट करना कि लड़की इस तरह पट जाएगी। ठरक, पता नहीं यहाँ से ठरक इतना कहाँ से आता।
In other words, he was implying if I wanted to do sexual activities with him. Um, I couldn't find the words to say anything in that moment. I walked away. I called my mom first thing, and that's where
या तो वो जो खातून थी वो उनकी मदर ही थी।
you see that clip because my mom goes to confront him.
Good.
Now, after we did confront him, we were being told by the uncles that were sitting beside him, ਭੈਣ ਜੀ ਇਹ ਸਿੱਧਾ ਆ, ਇਹ ਸਿੱਧਰਾ ਆ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਹੀ ਏਦਾਂ ਦਾ ਆ।
मीनिंग मिनिमाइज कर रहे हैं, कुछ नहीं होता यार, क्या यार लाइन मार दी, क्या हो गया, ये है नो। ये बहाना हमने बड़ी जगह पे सुना है, बड़े लोग कहते होते हैं जी उस जमाने के लोग ऐसे थे तो वैसे थे, तो ये कोई बात नहीं जरा उनको ना, उस जमाने के लोग अगर वैसे थे वही खराबी थी उस जमाने के लोगों में। अब दुनिया बदल गई है, अब औरतें, लड़कियां, बच्चे, अब तो हम बच्चों को कह-, कहते हैं, बच्चे को अगर कोई इस तरह कोई गंदी बात करने की कोशिश करे फौरन बताओ ताकि उनकी धुलाई हो।
Translated, they're saying he's a little bit slower. This is just how his personality is. Um, I think
सॉफ्टवेयर अपडेट होने की जरूरत है बेसिकली।
they were
ये विंडोज 65 के ऊपर चल रहा है तो इसको ज़रा विंडोज 11 पे लाना, ठीक है।
implying that he might be special needs, or pretty much justifying his actions through some sort of mental disability he may have, or the fact that he might be on drugs or some sort of issues. There is no justification in this world for A 50 to 60-year-old man
और एनी मैन, और any man, not just 56 year old man, any man, कान खोल के सुन लो सारे। ये लौंडे लपाड़े हैं ना, सोलह सत्रह साल के लड़के, मॉडर्न लड़कियों को देख के शलवार में पैंट में तूफान आ जाता है जिनके ना बड़ी बड़े छितर पहने ने, ਤੁਹਾਨੂੰ बड़े छितर पहने ने, सुधर जाओ।
approaching underage females. Like,
Technically you're not under age, but I get the point. इसलिए एज का इसमें कोई बात नहीं है, बात इसमें यही है कि आप ये गंदी हरकतें जब करने लग जाते हैं, कितनी दफ़ा कहा यार कोई फॉर्म बनाओ यार, ये जो भाई थे बड़ा मुश्किल है इनकी फॉर्म बनना, ऐसी लड़की को लाइन मारेंगे यार।
like I said, I'm 19 turning 20. This is a family-friendly neighborhood, and I have 14-year-old cousins and sisters that go to the same park.
hmm, hmm,
The fact that this happened during 2 p.m., this park backs to school. There were kindergarteners outside at 2 p.m. that day. The fact of the matter was, the second that this issue was brought up, the second that we confronted them, all of the other babe that were there hopped on the defense to say that he is mentally unstable and that he is not in the right state of mind. Why is he allowed to be outside around children, around a family-friendly park? And why is he allowed to be immersed in society if he is not capable?
Hmm.
These things have become so normalized in our society. We hear so many endless stories of babe or other students or any sort of issue within our Punjabi community of girls being made uncomfortable because older guys are approaching them. My intention with this video is to inspire young women in case anything like this does ever happen.
और मेरी ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जो यंग लड़के हैं हमारे, मेरे जेंडर के जो लोग हैं, चाहे बाबे हों चाहे लड़के हों चाहे बच्चे हों, गेम बनाओ अपनी, ऐसी हरकतें मत करो ना, हम सारों की नाक कटवाओ ना, इस तरह की गंदी गंदी हरकतें करवाओ। तुम लोगों की इस तरह की हरकतों की वजह से जो हम जैसे जो ज़रा थोड़े कूल वाले हैं ना, हमारी भी <laughs> लाइन ख़राब हो जाती है।
Please never be afraid to speak up.
Yes,
Please never be afraid to tell your families and go confront these predators.
yes, Exactly, ये प्रेडेटर है।
I feel like within our Punjabi community, we do not speak about these things because ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ and,
इज्जत की बात होती है भाई, लोग क्या कहेंगे ना। और ये इन्होंने बात की कि नॉर्मलाइज हो गया, नहीं ये नॉर्मलाइज नहीं है, हम इसको डी नॉर्मलाइज कर रहे हैं अब, क्योंकि ये नॉर्मलाइज ही था पहले से, हमेशा से ऐसे ही होता चला जा रहा था। अब लोगों में अवेयरनेस हुई, जेन जी के जो बच्चे हैं वो इन्होंने ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਪਤਲੂਨਾਂ ਲਾ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਚ ਕੇ ਰਵੋ, ਛਿੱਤਰ ਬੜੇ ਪੈਣੇ ਨੇ।
and we're afraid of embarrassment. We're afraid of what people are gonna say. But these are issues that are prevalent in our society, and if we aren't speaking up, they are going to keep happening.
Exactly.
I'm from the Springdale area, from Brampton, Ontario, and I swear to you, I used to go on a walk every single day thinking it was safe, thinking I was comfortable, thinking nothing would ever happen.
लेकिन बाबा जी आ गए और ਭੈਣਾ ਇੱਕ ਫੋਟੋ तो खींच दे, और फिर बाद च गंदियां हरकतां। क्या करें, हमारे तो बाबे भी खराब हैं। हम लोग कहते हैं लोगों की औलाद खराब होती है, हमारे बाबे खराब हैं।
The more we speak about this issue, the more that we bring these predators to light, the more we are gonna see a change. So My message to all girls that are going out into society, please protect yourselves and please be so cautious and aware of your surroundings.
हम्म। और खूब कॉन्फिडेंट हो कि अब दुनिया बदल गई है और इस तरह के ठरकी जहाँ पे मिलेंगे इनकी धुलाई होगी, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है।
Be very careful who you speak to and be so cautious. Like I said, I feel like I'm a bit older. I was able to understand this was an unsafe situation.
hmm.
I was uncomfortable and I
अगर ये बेचारी कोई 15-16 साल की लड़की होती फिर क्या होता?
was able to walk away. It breaks my heart that there's gonna be 14, 13-year-old girls that could possibly be in this situation, but they are so much more vulnerable and they don't have the knowledge, they don't have the maturity, and they don't have the wiseness that I did to be able to get myself out of that situation.
hmm.
So please just take care of yourselves and be safe. Please bring awareness within our community because this topic is not talked about enough, and this is an issue within our Punjabi community. So we need to start speaking up about it because I am tired and this is not okay.
बिल्कुल सही कहा इस यंग लड़की ने। ये इशू है हमारी देसी कम्युनिटी में। फ़िलहाल हमें यूके में जो मिल रहा है वो हमारे ज़्यादातर पाकिस्तानी मोमिनीन्स, Pakistani UNCLE, पाकिस्तानी लड़के भी हैं। और ऑब्वियसली ये हरकत जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हर जगह पे होती है और ये इसके ऊपर अपनी कम्युनिटी, हमारी नेशन और इसको बचाने बचूने की कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे देखो, मैं पाकिस्तानी हूँ, मुझे जहाँ पे कोई पाकिस्तानी गंदी हरकत करता हुआ मिलता है मैं रगड़ देता हूँ उसको। इसलिए जहाँ पे कोई भी आपको ठरकी मिले, चाहे बाबा हो या लड़का हो, रगड़ डालो इनको, छोड़ना नहीं है इनको। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो से फिर कोई हमारे यंग लड़के, बच्चों और स्पेशली बाबों ने कुछ सीखा होगा, क्योंकि इस काम में जिल्लत बड़ी होती है बाद में। अभी तो ये, ये जो हरकत करना चाह रहा था ये बाबा जी, उनका जो प्लान था वो कामयाब नहीं हुआ। अगर फर्ज करो कामयाब हो जाता, एक तो किसी की जिंदगी तबाह हो जाती और फिर उस बाबे को कितने छितर पड़ने थे। अब तक के लिए इतना, अगली वीडियो तक साइंस हाफिज। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, पेट्रन बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।